जय हिंद, नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त साकेत सर। प्यारे बच्चों, आपको पता है कि हम लोग जो सीरीज बना रहे हैं, इस सीरीज का नाम है कि पिछड़े क्षेत्र के अच्छे छात्र पिछड़े क्यों रह जाते हैं। ये बड़ा ही मार्मिक प्रश्न है कि पिछड़े क्षेत्र के अच्छे छात्र पिछड़े क्यों रह जाते हैं, उनके अंदर ऐसी कौन सी कमियां रह जाती हैं जिसकी वजह से वो पिछड़े रह जाते हैं। तो बच्चों, इस सीरीज में हम लोग आपको A To Z solution दे रहे हैं। समस्या की चर्चा तो कर ही रहे हैं, लेकिन सम, हमारी चर्चा में समस्या थोड़ी सी है, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग समाधान पे चर्चा कर रहे हैं। अब तक हम लोग ए से आर तक कंप्लीट कर चुके हैं, अब हम लोग आर से आगे बढ़ेंगे। तो अगर यदि पिछले तीन वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो आप उसको हमारे नंबर इक्यानवे निन्यानवे नवासी इकहत्तर शून्य दो पे आप जय हिंद आप लिख कर भेजिए, आपको तीनों वीडियो का लिंक दे दिया जाएगा। तो बच्चों, इस वीडियो की एक विशेषता यह भी है कि हम लोग इस वीडियो में याददाश्त बढ़ाने की दवा, उसकी तकनीक पर भी चर्चा करने जा रहे हैं और इसके सारे के सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। ये पॉइंट्स इसलिए इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि अब तो हम लोग ए बी सी डी से अल्फ़ाबेटिकली कर रहे हैं, तो इसमें क्या होता है कि कोई कोई पॉइंट जो बाद में आ रहा है वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। हो सकता है कि इसको करने में कोई पॉइंट पहले से बी है, बी थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर बात करें एम, तो एम तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एम में बहुत सारे माइंड मैप के बारे में मैंने सिखाया है, मेडिटेशन के बारे में यानी ध्यान करने के बारे में सिखाया है, जो एक विद्यार्थी को जानना ही जानना चाहिए। तो बच्चों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आज का विषय है, इसको आप लोग बिना स्किप किए हुए आगे लगातार देखिए। तो थोड़ी चर्चा एम पर कर लेते हैं हम लोग। तो एम से मौन होता है। मौन, मौन का मतलब क्या होता है? चुप रहना, नहीं बोलना। क्या यही मौन की परिभाषा है? नहीं नहीं, मौन की परिभाषा तो कुछ और है। मौन मतलब मुंह का मौन नहीं, मन का मौन। मन का मौन क्यों? हमारे मस्तिष्क में प्रतिदिन पचास हज़ार से सत्तर हज़ार तक विचार आते हैं। आपको जानकर ये आश्चर्य होगा कि हमारे मस्तिष्क में प्रतिदिन पचास हज़ार से सत्तर हज़ार विचार आते हैं। तो हमारे मस्तिष्क का घोड़ा दौड़ते रहता है, जितना ज़्यादा दौड़ेगा उतना ज़्यादा वो थकेगा, उतना काम कम कर पाएगा। अगर यदि विचार की संख्या, विचारों की संख्या कम हो जाए तो क्या होगा? हम लोग अपने फोकस पे ध्यान केंद्रित कर पाएंगे। इसलिए मौन बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो अब क्या करते हैं कि मौन को कुछ और तरीके समझते हैं। अब घर में खिटपिट खिटपिट होते रहती है, सास बहू से बात नहीं करती, बहू सास से बात नहीं करती है। उदाहरण के लिए आपको सब समझा रहे हैं। तो बात नहीं करती है तो हम उनसे बात नहीं करते हैं, तो क्या मतलब हो गया? आप क्या मौन हो गए? नहीं, ये मौन नहीं है, क्योंकि मन में तो उनके बारे में गिटपिट गिटपिट चलते रहती है, बुरी बात चलते रहती है, दोनों एक दूसरे की चुगली शिकायत निंदा मन ही मन सोचती रहती है, विचार चलते रहते हैं, विचारों की श्रृंखला चलते रहती है। तो यह मौन नहीं है। मौन का मतलब क्या? विचारों की संख्या कम हो जाना।
मस्तिष्क बिना सोचे कभी रह ही नहीं सकता, ये तय है। परंतु अगर यदि इसको चैनलाइज किया जाए तो उनकी संख्या को कम की जा सकती है। तो इसकी प्रैक्टिस करनी है। क्या प्रैक्टिस करनी है कि सुबह के समय में व्यर्थ की बातें नहीं करनी है। बिल्कुल कोशिश करना है कम से कम बात किया जाए, अपने काम को लक्ष्य बनाकर किया जाए, बेकार की बात ना की जाए। सुबह के समय प्रया-, प्रयास करना है कि मौन रहा जाए, कम बोला जाए, नहीं बोला जाए। और अगर यदि सुबह में हम प्रैक्टिस करेंगे तो इसका प्रभाव पूरे दिन पर पड़ेगा। दिन भर हम लोग कम से कम बातचीत करेंगे तो इसका प्रभाव आश्चर्यजनक आता है। इसके बाद <clears throat> एक और बताते हैं, कहीं कहीं पे आप देखेंगे कुछ दुर्घटना हुई है, वहाँ पे सन्नाटा छाया रहता है, कोई बोलते नहीं है, तो क्या उस स्थान पे क्या कहेंगे, शांति व्याप्त है? नहीं, वो सन्नाटा है। शांति मतलब पॉजिटिविटी और सन्नाटा मतलब नेगेटिविटी। वहाँ पे बुरी ऊर्जा महसूस होती है, वह भी मौन नहीं है, बल्कि मौन करने से तो एनर्जी जनरेट होती है, ऊर्जा बढ़ती है, तो इसलिए हम लोग को मौन करना है। अब बात आती है न्यूरॉन्स की। आप जानते होंगे कि हमारे मस्तिष्क में दस हज़ार करोड़ न्यूरॉन्स हैं। कितना सुना आपने? दस हज़ार करोड़ न्यूरॉन्स। और एक न्यूरॉन का कनेक्शन दस हज़ार न्यूरॉन्स से है। क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि हमारे अंदर, हमारे मस्तिष्क में एक क्षमता है। कैसे क्षमता है? किसी भी काम करने को दस हज़ार करोड़ गुना दस हज़ार तरीके से काम करने की क्षमता है। तो इस क्षमता को हमको बनाना है। कैसे बनाना है? तो कुछ हम मेडिटेशन करेंगे, मौन करेंगे, सारी टेक्निक को अपनाएंगे, प्राणायाम करेंगे, तो ये क्षमता हमारी धीरे-धीरे आगे बढ़ते चली जाती है। फिर अब बात करते हैं, आज से हम लोग शुरू करते हैं आर से। तो आर से होता है रीड। रीड करना है। कैसे रीड करना है? रीडिंग फास्ट, फास्ट पढ़ना है। फास्ट पढ़ने से क्या फ़ायदा होता है? तो आप किसी भी सब्जेक्ट को जब आप पढ़ेंगे या किसी भी विषय को पढ़ेंगे तो पहले बार आपका टेंशन क्या होता है कि पहले बार हम इसको याद कर जाएं। ये संभव नहीं है। पहले बार क्या हो सकता है कि उसके बैकग्राउंड को हम लोग समझ, समझ सकते हैं कि हाँ इसका बैकग्राउंड ये है। दोबारा पढ़ेंगे तो और ज्ञान होगा, दोबारा पढ़ेंगे तो और ज्ञान होगा, चौथी बार पढ़ेंगे तो और ज्ञान होगा। तो इसी प्रकार हमें क्या करना है कि किसी भी चीज़ को पहले फास्ट पढ़ना है। धीरे धीरे ये फास्ट पढ़ने की जब हमें आदत लग जाएगी तो हमको, हम भी उसी विषय वस्तु को उतनी ही बारीकी से समझ पाएंगे। फिर किसी चीज़ को दोबारा पढ़ेंगे, तीन बार पढ़ेंगे, तो इससे क्या होगा, हमारा समय ही बचत होगा और हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ती चली जाएगी। तो रीडिंग फास्ट हो गया। अब बारी आती है एस से। एस से हुआ सेल्फ एनालिसिस, यानी आत्मविश्लेषण। हम अपने आप का विश्लेषण करें कि हमने आज तक क्या सीखा है, हम कितनी ऊंचाई पे हैं, हमें और कहाँ कहाँ क्या क्या सीखना है। हम समय समय पर अपना विश्लेषण करते रहें, उसको, उसका एक चार्ट बनाते रहें, उसको हम देखते रहें अब हमें क्या सीखना है। ये एकदम रिकॉर्डेड फॉर्म में या लिखा हुआ होना चाहिए। अगर यदि ये लिखा हुआ होगा तब हम उस पर वर्क कर पाएंगे।
अपने कमियों पे हम विचार कर पाएंगे। कैसे विचार करेंगे? जब हम सेल्फ एनालिसिस करेंगे। फिर बारी आती है सेल्फ कंट्रोल, यानी अपने आप पे कंट्रोल होना चाहिए, नियंत्रण होना चाहिए। हमें कोई दूसरा कंट्रोल ना करे, बल्कि हम उसको अपने आप से आप से कंट्रोल करें, स्वयं कंट्रोल करें। कैसे? तो अब आप जैसे बताना चाहते हैं, आपने देखा होगा अर्जुन जी के बारे में, और अर्जुन का, कृष्ण का आपने एक रथ देखा होगा। उस रथ में क्या करते हैं कि कृष्ण भगवान अर्जुन जी के सारथी बने होते हैं, उनके पांच घोड़े होते हैं और कृष्ण भगवान उस घोड़े को दौड़ाते हैं, रथ को हाँकते हैं। क्या तात्पर्य है? वो पांच घोड़े क्या हैं? वो हमारे पांच इंद्रिय, आँख, नाक, कान, जिह्वा, त्वचा। अब आँख कहती है हमें सुंदर सुंदर चीज़ देखना है, कान कहता है हमें मधुर संगीत सुनना है, जिह्वा कहती है एक स्वादिष्ट व्यंजन खाने हैं। अब शरीर के सारे अंग अवयव, ज्ञानेंद्रियाँ पांच अलग अलग दिशाएं में भटक रही है। मनुष्य का मस्तिष्क उन्हीं दिशा में भाग रहा है, तो भला पढ़ाई क्या होगी या कोई भी काम क्या होगा? तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम सेल्फ कंट्रोल करें, अपनी आंखों को कंट्रोल करें, तभी वहाँ पे यानी कृष्ण भगवान लक्ष्य हैं, किसी भी चीज़ का लक्ष्य कृष्ण भगवान है और अर्जुन हम सब हैं, और वो पांच घोड़े हमारी ज्ञानेंद्रियाँ हैं। तो क्या करना है कि उनको लगाम देना है अपने लक्ष्य की ओर, अपने आप को कंट्रोल करना है, सेल्फ कंट्रोल करना है। ठीक है, तो हमने यहाँ देखा सेल्फ कंट्रोल। अब बारी आती है सब्जेक्ट रिलेशन की। क्या तात्पर्य है? तात्पर्य यह है कि हर विषय एक दूसरे विषय से कनेक्टेड होता है। अगर आप मैथ में अच्छे हैं, अगर आप मैथ में अच्छे हैं तो आप का फिजिक्स भी अच्छा हो जाएगा। अगर आप हिस्ट्री में अच्छे हैं तो ज्योग्राफी और सिविक्स की समझ हो जाएगी। तो अगर हम एक विषय को अच्छी तरह से भली भांति समझेंगे तो दूसरा विषय हमारा अपने आप सही होते चला जाएगा। अगर हमारा संस्कृत का व्याकरण अच्छा है तो हिंदी व्याकरण में कम परिश्रम करना पड़ेगा। अगर हिंदी संस्कृत दोनों व्याकरण अच्छा है तो अंग्रेजी व्याकरण की समझ अपने आप विकसित हो जाती है। इसके बाद हम एक दवाई की चर्चा कर देते हैं, मेडिसिन की चर्चा कर देते हैं। तो मेडिसिन है सारस्वत्यारिष्ट। ये डाबर का, वैद्यनाथ कंपनी का आयुर्वेदिक दवा है, आपको मिल जाएगी। इसके सेवन करने से आपकी याददाश्त अच्छी हो जाती है। अब हम लोग आगे की ओर चलते हैं, टी की ओर। तो टी से मतलब होता है ट्रैफिक जाम। ट्रैफिक यानी रोड, तो ट्रैफिक जाम लगा होता है। ये ट्रैफिक जाम कैसा होता है? तो जैसे मान लीजिए कि एक रोड है और रोड पर अगर यदि ज़रूरत से ज़्यादा गाड़ियाँ चल रही होती हैं तो जाम लग जाता है। लेकिन जब रोड पर ज़रूरत से ज़्यादा गाड़ियाँ ना हो तो कोई भी गाड़ी जब चलती है तो बहुत तेज़ी के साथ चलती है। तो हमारे मस्तिष्क में भी ऐसे बहुत सारे विचार आते हैं, विचारों का प्रवाह होते रहता है। तो हमें प्रयास ये करना है कि उस पर जाम ना रहे। तो वो समय कौन सा होगा? वो समय होता है अर्ली मॉर्निंग, सुबह सुबह का समय। अगर हम लोग सुबह के समय पढ़ने बैठते हैं तो उस समय जाम, हमारे मस्तिष्क का जो जाम है वो कम होता है। आप रोड की बात कीजिए ना, आप देखेंगे तीन बजे चार बजे रोड पर भी जाम कम होता है। अगर उस समय आप गाड़ी ड्राइव करेंगे तो आप बहुत ही स्पीड के साथ आप आगे बढ़ते जाएंगे, समय भी कम लगेगा और यात्रा भी अच्छी होगी। वही आप दिन के बारह बजे, दो बजे, तीन बजे आप ड्राइव करेंगे तो जाम मिलने की संभावना ज़्यादा रहती है। मस्तिष्क में भी तो वही बात होती है, दिन भर हम लोग कुछ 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 देखते रहते हैं और जाम होने लगता है। वही अगर सुबह में काम करें तो हमारा माइंड डिस्ट्रैक्ट बहुत ही कम होता है। इसके बाद बारी आती है टी से टाइम किलर। टाइम किलर कुछ आदतें हो सकती हैं, कुछ लोग हो सकते हैं, कुछ काम हो सकते हैं जो टाइम किलर होते हैं। अब ये टाइम किलर आदत क्या है? अब आधे घंटे तक मुँह धो रहे हैं, एक घंटे तक नहा रहे हैं, कहीं गप मार रहे हैं, तो ये सब टाइम, ये सब टाइम किलर आदतें हैं जिसके वजह से क्या हमारा ध्यान भटकते रहता है और हमारा समय नष्ट होते रहता है। तो हमें क्या करना है कि ये सब टाइम किलर आदतों को छोड़ना है। फिर कुछ हमारे आसपास के लोग ऐसे टाइम किलर होते हैं, आएंगे, बैठ जाएंगे, गप मारेंगे, पढ़ाई के समय डिस्टर्ब करेंगे, तो मेरा ये काम कर दो, वो काम कर दो। ये सब टाइम किलर लोगों से भी दूर रहना है। हमको एक लिस्ट बनाना है कि हमारा टाइम किलर कौन-कौन है, उन टाइम किलर्स को प्रयास करना है कि हमारा टाइम वो किल ना करें। इसके बाद बारी आती है टेस्ट सीरीज की। तो बच्चों, आगे बढ़ने का तो मूल मंत्र है टेस्ट सीरीज। प्रतिदिन टेस्ट सीरीज लीजिए, एक टाइम फिक्स कर लीजिए कि इस टाइम में ही करना है, और टेस्ट सीरीज का भी टाइम हो, ये दो घंटे का सीरीज है कि एक घंटे का सीरीज है कि आधे घंटे का सीरीज है। और टेस्ट लीजिए। टेस्ट किसका लेना है? प्रीवियस पेपर्स का, यानी कि पिछले साल आए गए प्रश्नों का, मॉडल सेट का। आप उसमें उस दिए हुए टाइम में आप काम कीजिए। ऐसा करने से क्या होगा? तो ऐसा करने से आपका, आपका पता चलेगा कि आप किस लेवल पे हैं, आपकी गहराई कितनी है, आपकी क्षमता कितनी है, आप कहाँ तक पहुँच पाए हैं, कहाँ कमियाँ हैं, कैसे दूर करना है। टेस्ट सीरीज अवश्य कीजिए। अभी बड़े-बड़े जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूशंस हैं तो वो पढ़ाने के वजह से वो अच्छे तो हैं ही, लेकिन टेस्ट सीरीज के वजह से वो एक अच्छे मुकाम पे पहुंच गए हैं और विद्यार्थी अच्छा रिजल्ट कर पाते हैं। तो टेस्ट सीरीज अवश्य कीजिए। ये रोज़ की दिनचर्या का एक हिस्सा बनाइए कि टेस्ट सीरीज हमें करना ही करना है। फिर अब बारी आती है यू से। यू का अर्थ होता है अनडिवाइडेड अटेंशन। अनडिवाइडेड अटेंशन यानी आपका ध्यान भागे नहीं, आपका ध्यान इकट्ठा रहे। हम जिस काम को करने बैठे उस काम को तन्मयता के साथ, एकाग्रता के साथ करें। अब हमारा ध्यान जो भी डिस्ट्रैक्ट होने की चीज़ें हैं वहाँ स्विच ऑफ हो जाइए, अभी नहीं बाद में करता हूँ। मन भागे, मन को कंट्रोल कीजिए, अभी नहीं बाद में करता हूँ, अभी मैं ये काम कर रहा हूँ। जब जब मन भागे तब तब मन को बुलाइए और ध्यान में रखिए। इसके लिए अभी मैंने जो कृष्ण भगवान और अर्जुन जी के रथ का जो एग्जाम्पल दिया, आप उसको यहाँ पे कोरिलेट कर सकते हैं कि अर्जुन जी हम लोग हैं, कृष्ण हमारे लक्ष्य हैं और पांच घोड़े हमारी पांच इंद्रियां हैं। उनको कंट्रोल करके एक जगह पे लगाना है। आपने देखा होगा ना वो उत्तल लेंस होता है, जब बच्चे उसको धूप में रखते हैं और नीचे से उसके कागज़ रखते हैं तो सूर्य के प्रकाश से, सूर्य का प्रकाश एक जगह इकट्ठा होकर उस कागज़ को जला देती है। तो क्या होता है कि सूर्य का प्रकाश तो बिखरा हुआ है, लेकिन जब थोड़े से प्रकाश को इकट्ठा कर दिया तो उसके अंदर इतनी ऊर्जा होती है कि वह वह उस कागज़ को जला देता है। तो हमें कोशिश करना है कि हमारा अटेंशन डिवाइडेड ना हो, अनडिवाइडेड अटेंशन हो। इसके बाद फिर बात आती है वी, हाँ वी से, वी से हुआ विजुअलाइजेशन, यानी कि विजुअलाइज करना है। क्या विजुअलाइज करना है? कोई भी चीज़ को आप पढ़िए, किसी भी टेक्स्ट को पढ़िए या किसी भी सब्जेक्ट को पढ़िए, कि, पढ़िए किसी भी कंटेंट को पढ़िए, विजुअलाइज करें। कै, कैसे विजुअलाइज करें? वो जब की बात हो रही है, आप देखिए कि आप उस माहौल में खड़े हैं, आप भी उस घटना का एक हिस्सा है, आपके साथ वो बीत रही है। अगर आप सभ्यता का वर्णन कर रहे हैं, संस्कृति का वर्णन कर रहे हैं, उस सभ्यता संस्कृति में देखिए कि आप भी उसी समय जी रहे हैं। आपके पहनावा, ओढ़ावा, वस्त्र, आभूषण, आवास, बोली चाली, रहन सहन, घर द्वार, सब कुछ वैसा है। अगर आप अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में पढ़ रहे हैं तो आप देखिए कि वो सब सारी घटनाएँ आपके साथ हो रही है। आप, आप मंगल पांडे, आपके साथ ऐसा हो रहा है। अगर आप मॉडर्न मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो उस हिस्ट्री के बारे में देखिए कि आपके साथ वैसा हो रहा है, लाठी खा रहे हैं, जेल जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है आपके साथ। तो इस प्रकार आप पढ़ेंगे तो आपको याद रखने में सुविधा होगी और पढ़ाई आपकी रोचक भी बन जाएगी। फिर बारी आती है डब्ल्यू। डब्ल्यू से मैंने पॉइंट बनाया राइटिंग स्किल, यानी लिखने की कुशलता। क्या मतलब है? देखिए, बच्चे सिर्फ पढ़ते हैं, लिखते नहीं हैं, और एग्ज़ाम में आपको लिखना पड़ता है। अब सालों भर तो उन्होंने पढ़ाई की, अब एक ही बार जाकर लिखना है, लिखने की तो उन्होंने प्रैक्टिस की नहीं, इसका दुष्परिणाम भुगतना पड़ता है। देखिए, पढ़ना, सुनना, समझना अपने आप में भरना होता है, लिखना, बोलना, प्रकट करना ये छलकना होता है। जब हम भरेंगे नहीं तो छलकेंगे कैसे? और ये भरना और छलकना दोनों अलग-अलग कलाएं हैं। भरना यानी इनपुट और छलकना मतलब आउटपुट। आउटपुट कब होगा? जब इनपुट अच्छा होगा। अगर हम भरेंगे तभी तो हम छलकेंगे, अगर हम भरेंगे नहीं तो छलकेंगे क्या? कुछ लोग कहते हैं कि नहीं मैं तो पढ़ता नहीं हूँ लेकिन मैं लिख देता हूँ। ये सब कामचोरी वाली बातें हैं। बिना भरे कोई छलक सकता है क्या? आप बताइए। लेकिन छलकना एक कला है, तो एक कला को निखारा जाता है। कला कैसे निखारा जाता है? प्रैक्टिस करने से, प्रैक्टिस करने से, प्रैक्टिस करने से। कुछ लोग जन्मजात कलाकार होते हैं, उनकी बात हम नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर प्रैक्टिस कर लिया जाए तो हम कुछ अच्छा कर सकते हैं। अब देखिए, चित्र बनाने के लिए इंस्टीट्यूशंस हैं, हर एक चीज़ के लिए इंस्टीट्यूशंस हैं, लिखने के इंस्टीट्यूशंस आपको कम मिलेंगे जो सिखाए। क्यों? क्योंकि ये जो कला है मनुष्य इसको जनरेट करता है, ठीक है। तो अब हम लोग राइटिंग स्किल को आगे बढ़ाएंगे। तो कैसे बढ़ाएंगे? तो रोज़ एक पेज लिखेंगे, रोज़ एक पेज लिखेंगे। कैसे लिखेंगे? अपने सिलेबस से बढ़कर, उससे हटकर, चाहे वो आध्यात्मिक बात हो, चाहे वो धार्मिक बात हो, चाहे वो राजनीतिक बात हो, या किसी पेपर का एडिटोरियल पेज पढ़ लिए, एक पेज लिखेंगे। एक पेज रोज़ लिखना है। क्या होगा? हमारी गलतियाँ कम होगी, हम सटीकता के साथ लिख पाएंगे, हम संक्षिप्त में लिख पाएंगे, या हम किसी भी छोटी बात का विस्तार कर पाएंगे। जब हम लिखेंगे, लिखने के प्रैक्टिस करेंगे, इस स्थिति में ऐसा हो पाएगा। इसके बाद और बात क्या है कि हम लोग क्वेश्चन का आंसर नहीं लिखते हैं। पढ़ा उसको लिखने का प्रयास कीजिए, जो भी पढ़ा लिखने का प्रयास कीजिए। जब हम लिखने का प्रयास करेंगे तो हमारे मस्तिष्क में वो बातें मजबूत हो जाती है, ताज़ा हो जाती हैं। तो हम लिखने का प्रयास करें, ठीक है। तो हम लोग क्या करें कि रोज़ लिखें, रोज़ लिखें, लिखने क्वेश्चन का आंसर रोज़ लिखिए। जब लिखेंगे तो आपकी लिखावट में भी सुधार होगा, आपकी, आपका अक्षर भी सुंदर होगा, आप उसका मूल्यांकन कर पाएंगे कि हम किस लेवल में हैं। तो लिखने का आदत तो डालना ही, लिखने का प्रैक्टिस तो रोज़ करना ही है। अच्छा, लिखने से एक और क्या बात होती है कि उसमें सटीकता आती है, गलतियां दूर होती है, व्याकरण में सुधार होता है, बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती है और आपकी सीखने की स्पीड भी बढ़ जाती है और आपकी समझने की स्पीड भी बढ़ जाती है। कई बार आप लिखेंगे तो कई सारे पॉइंट्स अपने आप क्लियर हो जाते हैं जिन पर कि आपका ध्यान नहीं होता है। तो बच्चों, हमने यहाँ तक कर दिया। अब एक दवाई की चर्चा कर देते हैं। तो एक दवाई का नाम है जिंको बिलोबा। जिंको बिलोबा एक औषधि है। तो अभी इसकी, अब ये उत्कृष्ट औषधि है, अब ये मिलती नहीं है, बहुत ही दुर्लभ तरीके से मिलती है। तो जिंको बिलोबा की दवाई होम्योपैथिक में आती है। आप इसका सेवन करेंगे तो आपका मस्तिष्क, दिमाग तेज होगा, न्यूरॉन्स मजबूत होंगे। लेकिन जिंको बिलोबा कभी भी डॉक्टर के निगरानी में ही यूज़ करना चाहिए, बिना डॉक्टर के सलाह की यूज़ नहीं करना चाहिए। जिंको बिलोबा की दवा बहुत सारे मल्टीविटामिन्स एलोपैथ में भी मिलती है, तो वहाँ पे लिया जा सकता है, लेकिन डॉक्टर के सलाह के बिना ये सब सेवन नहीं करना चाहिए। अभी एक बहुत ही महत्वपूर्ण दवाई बतानी बाकी है, वो मैं आपको बताऊँगा, आप ध्यान से इसको, इस वीडियो को देखते रहिए। अब डब्ल्यू के बाद बारी आती है एक्स। एक्स से आपको पता ही है, हम लोगों ने बचपन में पढ़ा एक्समस। एक्समस एक ऐसा पेड़ है, एक ऐसा ट्री है जो कि ठंड प्रदेश में होता है। कहाँ होता है? बर्फ़ पड़ी होती है। लेकिन एक्समस ट्री को इतने करीने से, सुंदरता से सजाया जाता है कि यह देखने में खिल उठता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस एक्समस से हमें ये शिक्षा लेनी है कि विद्यार्थी को कबाड़ में जुगाड़ लगाना चाहिए, यानी कि संभावना नहीं है, संभावना कुछ भी नहीं है, लेकिन वहाँ पे वो कुछ अच्छा कर दे। कबाड़ में जुगाड़ क्या मतलब है? अगर यदि आपको सारे संसाधन ला के दे दिए जाएं तो आप कुछ कीजिए, तो आपने क्या किया? आपने क्या किया? कीजिए कुछ ऐसा, कुछ बढ़िया कीजिए। कब कीजिए? संभावना यदि विपरीत प्रतिकूल हो, धारा आपके प्रतिकूल हो, तो अगर यदि आप तैरते हैं तो इसका मतलब है कि आपकी कुशलता है, आप में, आपके अंदर कुछ करने की क्षमता है। तो हम ऐसा करेंगे कि परिस्थितियाँ चाहे कितनी भी विपरीत क्यों ना हो, लेकिन हम कुछ अच्छा काम करके दिखाएंगे, ठीक है। तो वह एक्स हो गया। अब बारी आती है वाई। वाई का मतलब होता है योग। योग का मतलब है जुड़ना।
किससे जुड़ना? आत्मा का परमात्मा से जुड़ना। तो ये जो योग की, ये जो पॉइंट है कि आत्मा से परमात्मा का जुड़ना, ये काफ़ी ऊपर लेवल की बात है, ये इसका अंतिम स्टेज है। हम लोग तो प्रारंभिक स्टेज में भी नहीं है। तो योग मतलब मानिए कि एक छोटा सा एक्सरसाइज ड्रिल करना, क्या मतलब है? सूर्य नमस्कार कर लेंगे, पवन मुक्त आसन कर लेंगे। तो आपको योग के बारे में पता ही है, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, रामदेव बाबा योग सिखाते ही, योग गुरु हैं ही, मुंगेर में भी इसको सिखाया जाता है। जहाँ भी अवसर मिले एक अच्छे ट्रेनर से योग जरूर सीख लीजिए, योग कीजिए, योग कीजिए और निरोग रहिए, स्लोगन भी है। और क्या करना है कि अगर यदि आप योग नहीं करते हैं तो आप इस बात को मान कर चलिए कि आप डॉक्टर के पास जाने की तैयारी करते हैं। अगर आप प्रतिदिन 20 मिनट का योग करते हैं तो आप अपने जीवन में 10 साल का उम्र बढ़ा लेते हैं और 10 साल स्वस्थ जीवन का उम्र बढ़ाते हैं, क्योंकि लास्ट का 10 साल काफ़ी महत्वपूर्ण साल होता है। वो साल आप अनुभवों से भरा साल होता है, वो साल आप स्वस्थ रहेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो योग तो अवश्य करना है। फिर वाई के बाद बारी आती है जेड की। जेड, जेड से होता है जील, जील यानी उत्साह। उत्साह भरे रखिए एकदम, ये काम होगा तो अवश्य होगा। अब उत्साह कैसे बढ़ाया जाए? तो उत्साह बढ़ाने के लिए पौष्टिक भोजन लीजिए, प्राणायाम कीजिए, योग कीजिए, ध्यान कीजिए, तो आपका उत्साह बढ़ा रहेगा। और उत्साह बढ़ाने का एक तरीका और है, हमेशा महापुरुषों की जीवनी पढ़िए। क्या मतलब है? महापुरुष की जब हम जीवनी पढ़ते हैं तो उनको ऐसे मत पढ़िए कि महापुरुष हैं, आप समझिए कि मेरे दोस्त हैं। वो आपको अपने जीवन के महत्वपूर्ण ज्ञान शेयर कर रहे हैं। रॉबिन शर्मा ने भी अपनी पुस्तक में लिखा है कि वो समझिए कि वो अपने जीवन के महत्वपूर्ण ज्ञान, अपने अनुभव को शेयर कर रहे हैं, तो हमको उनका, उनसे लेखनी का लाभ लेना चाहिए। तो जब हम उनको पढ़ते रहेंगे तो हमें एक ही चीज़, एक ही बात मिलेगी कि परिस्थितियाँ कितनी प्रतिकूल थी, उन्होंने कितना अच्छा काम किया। उन्होंने आसपास के लोगों को कोसा नहीं, उनका हेल्प करने वाला कोई नहीं था, लेकिन उन्होंने बिना किसी पर ध्यान भटकाए अपना काम बेहतरीन तरीके से किया। तो ऐसा करेंगे तो हमारे मन में एक उत्साह का संचार होते रहेगा, हम अच्छा करते रहेंगे। दूसरी बात, हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो हमेशा नेगेटिव, अब ये होने वाला नहीं है, आपसे नहीं होगा, आप इस जाति के आपसे नहीं होगा, आप इस गांव के हैं आपसे नहीं होने वाला है, इस गांव के लोग क्या अच्छे होते हैं, आदि आदि फालतू फालतू बातें जो भटकाने वाले लोग हैं, आप उनसे भी दूर रहें और इस प्रकार कहें तो ज़रूर मेरा पूरा पूरा विश्वास है कि सफलता आपके कदम चूमेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। अब बारी आती है दवाई की, तो उस दवाई का नाम है एनाकार्डियम ओरिएंटल। एनाकार्डियम, एनाकार्डियम एक ऐसी होम्योपैथ दवा है जो शायद ही कोई बुरा रिएक्शन करती है। एनाकार्डियम के दो बूंद अपने जीभ में लेने से सुबह के समय अगर आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आपका माइंड फ्रेश रहेगा। अगर आप प्रतिदिन सेवन करेंगे तो आपकी याददाश्त बहुत अच्छी रहेगी। ये दवा भी बहुत ही सस्ती है, नब्बे रुपये सौ रुपये की आ जाती है, एस बी एल कंपनी की आती है।
अगर, अगर यदि आप जर्मन कंपनी की लेंगे थोड़ी सी महंगी आएगी, परंतु ये दवा विद्यार्थी को टाइम टाइम पे लेनी चाहिए। बस तला भुना खाने से परहेज करना है, क्योंकि डॉक्टर जब भी कोई दवाई देता है तो परहेज़ तो बताता ही है। दवाई खाएंगे परहेज़ नहीं करेंगे तो ऐसे भी कोई फ़ायदा होने वाला नहीं बच्चों। तो आज हमने ये हमारा चौथा पार्ट है, तो पिछले तीन पार्ट में हमने ए से लेकर आर तक की चर्चा की थी। इस पार्ट में हमने एस से लेकर जेड तक की चर्चा की है और इस वीडियो में हमने दवाइयों के भी नाम नाम की चर्चा की है। मतलब सारे वीडियो में क्रमिक रूप से दवाई की चर्चा करते चले गए हैं। तो बच्चों इस प्रकार ये सीरीज हमारा पूरा होता है। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। लेकिन एक बात और बताना चाहेंगे कि अब मैं प्रतिदिन वीडियो बनाऊंगा, प्रतिदिन के हिसाब से वीडियो बनाऊंगा। कहने का तात्पर्य है कि हर दिन कुछ न कुछ महत्वपूर्ण दिन होता है, उस महत्वपूर्ण दिन पर ही वीडियो बनाऊंगा ताकि आप उसको सुनें। और एग्जाम में तो किसी न किसी के बारे में आते ही है, प्रश्न तो आते ही हैं। तो अगर यदि आप सुनेंगे तो आपका टाइम भी बच जाएगा और आपको उसके बारे में थोड़ी-थोड़ी जानकारी मिल जाएगी। और छोटी-छोटी जानकारी यानी एक एक रुपया जमा करते हैं तो एक दिन लाख रुपया बन जाता है। तो छोटी-छोटी जानकारी को आप इकट्ठा करेंगे तो एक दिन आपके पास जानकारी का संग्रह होगा। तो बच्चों आप इस वीडियो को लगातार देखते रहिए। आपको जहाँ भी अगर यदि कहीं कोई समस्या है पूछना है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए। और मैं बताना चाहूँ, चाहूँगा कि हमारे पास एक ऐसे तकनीक मिल गई है, एक ऐसी टेक्निक मिल गई है जिसमें बिना रिवीजन के पढ़ाई पढ़ना आप पढ़ सकते हैं। क्या कहा? बिना रिवीजन के पढ़ाई पढ़ सकते हैं। आप अपना सिलेबस स्वयं ही तैयार कर सकते हैं। तीन महीने में आप अपना सिलेबस स्वयं ही तैयार कर सकते हैं। बच्चों यह एक महीने की ट्रेनिंग है। इस ट्रेनिंग को यूकेजी से लेकर ऊपर लेवल तक के बच्चे कर सकते हैं, कोई भी कर सकता है। अगर यदि आप ये ट्रेनिंग करना चाहते हैं, आप सीखना चाहते हैं, तो आप हमारे यूट्यूब नंबर इक्यानवे निन्यानवे नवासी इकहत्तर शून्य दो पे लिखें, हम लोग आपको पूरा पूरा हेल्प करेंगे। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।